नमस्कार दोस्तों, Durgesh mobile care में आपका स्वागत है। और आज हम आपके लिए लाए हैं के तीन सौ अट्ठारह जो रिंगर आईसी है, इसके पिन डिटेल को कैसे देखना है, इसका सर्किट डायग्राम कैसे होता है, तो ये आज हम आपको बताएंगे इस आईसी के बारे में। तो दोस्तों ये इमेज है और अब हम चल रहे हैं स्कीमेटिक डायग्राम पर, जहां पर इसका सर्किट डायग्राम है। दोस्तों ये सर्किट डायग्राम है रिंगर आईसी के तीन सौ अट्ठारह का, ठीक है। तो इसमें जो है सबसे पहले वोल्टेज जो आईसी के लिए रिक्वायरमेंट है वो यहाँ पर vph पावर है, और vph voltage तो आपको पता ही है 3.6 से 4.2 वोल्ट तक होता है। और ये आईसी के ए थ्री नंबर और बी थ्री नंबर पर आएगा, ठीक है। जो इसका vph पावर है वो ए थ्री नंबर और बी थ्री नंबर पर आएगा, ठीक। और यहाँ पर जो कैपेसिटर लगे हुए हैं, ये कैपेसिटर है, यहाँ पर एक लगा है 0.1 यूएफ का और एक लगा है 4.7 यूएफ का। तो ये कैपेसिटर यहाँ पर लगाना ज़रूरी होता है। वैसे vph लाइन में तो काफ़ी कैपेसिटर लगे होते हैं और ये बैटरी से लाइन आई होती है जो डीसी टू डीसी आईसी होती है वहाँ से, पर जो आईसी के पास में कैपेसिटर होता है वो, वो भी लगाना ज़रूरी होता है, ठीक है। ना भी लगा रहेगा तो भी चलता है, लेकिन ये लगाना ज़रूरी होता है। उसके बाद यहाँ पर डी टू और सी वन जो नंबर है, यहाँ पर एक कैपेसिटर लगा हुआ है जिसका नंबर है 2.2 एफ। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर जो लगा हुआ है कैपेसिटर 2.2 यूएफ का लगा हुआ है। और जो इसका डी वन और बी वन और बी टू ये जो नंबर का पिन है, इस पर भी इसी नंबर का कैपेसिटर लगा हुआ है। तो ये कैपेसिटर होते हैं बैकअप के लिए। आईसी में जो बैकअप होता है, जैसे इस कैपेसिटर को निकाल देने से आईसी में फटी फटी आवाज़ आने लगेगी जब रिंगर चलेगा तो, और इसका जो साउंड है वो क्लियर नहीं बन पाएगा। और इस वजह से यहाँ पर ये सीपी लगे हुए हैं जो आईसी में ही लगे हैं, इनका कहीं भी कनेक्शन और आगे नहीं जाता है। जब आप आईसी निकाल कर अगर इसका जीआर चेक करेंगे तो इनका इन पिन पर कोई जीआर नहीं आएगा, क्योंकि ये आईसी से ही निकले हैं और आईसी में ही गए हैं, इनका कोई ग्राउंड से कनेक्शन नहीं है, ठीक है।
उसके बाद अगला जो पिन है वो है ए वन और ए टू, ठीक है। तो जो इसका ए वन नंबर पिन है वो है, यहाँ पर लिखा हुआ है C D C H P H R E F, ठीक है, ये लाइन है। तो ये लाइन किसी किसी में यूज होता है और किसी किसी में यूज नहीं होता है। तो जिसमें ये यूज होता है उसमें अगर ये लाइन का कनेक्शन कट जाता है तो उस टाइम क्या होगा, ज़्यादातर तो ये यूज ही यूज में ही रहती है। तो ये वाली लाइन का अगर कनेक्शन कट जाता है, ये रेजिस्टेंस वीक हो जाती है या निकल जाती है, तो जो रिंगर आईसी है इसमें जो है फटी फटी आवाज़ आएगी, आवाज़ अच्छी से नहीं निकलेगी। और ये जो है C D C H P H R, तो ये वाली जो लाइन है इसमें इसमें जो है सिग्नल आता है, जो साउंड होता है वो साउंड का सिग्नल आता है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर साउंड का सिग्नल आता है। और इन दोनों के बीच में एक कैपेसिटर लगा हुआ है। तो ये भी लाइन इम्पोर्टेंट है और ये भी लाइन इम्पोर्टेंट है इसकी, ठीक है, दोनों लाइनें इम्पोर्टेंट हैं। ये लाइन अगर कटती है तो इसकी वजह से आवाज़ फटी फटी आएगी और ये लाइन कटती है तो आवाज़ बिल्कुल ही नहीं आएगी, ठीक। उसके बाद यहाँ पर <clears throat> जो ए फोर नंबर पिन है, यहाँ पर ऑडियो पी ए ई एन, यहाँ पर जो ऑडियो पी ए ई एन है वो 1.8 वोल्ट आता है। तो ये जब तक वोल्टेज नहीं आएगा तब तक ये आईसी एक्टिवेट नहीं होगी। यहाँ पर vph पावर मिल रहा है और जो इसकी रिक्वायरमेंट है वो सब पूरी हो रही है, पर अगर यहाँ पर <clears throat> 1.8 वोल्ट का जो ई एन है वो नहीं आएगा तो उस टाइम भी ये आईसी वर्क नहीं करेगी। और इसके साथ में ये यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है ई एन के साथ में जो 100 के का है। ये इसलिए लगा होता है कि जब ऑडियो पी ए जो है ई एन जो आ रहा है वो जब बंद हो जाता है तो उस टाइम ये ग्राउंड से यहाँ से एक सिग्नल आएगा जिससे ये आईसी बिल्कुल काम नहीं करती है या सरसराहट की या कोई भी आवाज़ नहीं करेगी। क्यों? क्योंकि ये ग्राउंड से लगा होता है जो इसके सिग्नल को डिस्टर्ब नहीं करता है या कोई भी फ्रिक्वेंसी को ये आने नहीं देगा, ठीक है। तो इस वजह से यहाँ पर जब कोई सिग्नल नहीं आता है या कोई वोल्टेज नहीं मिलेगा तो ये आईसी बंद होगी, एक्टिवेट नहीं होगी, तो उस टाइम कोई आवाज़ नहीं आएगी। लेकिन जैसे ही यहाँ पर वोल्टेज आ जाएगा 1.8 वोल्ट, वैसे ही ये आईसी एक्टिवेट हो जाएगी और जो भी साउंड आप प्ले करेंगे यहाँ से वो साउंड आने लगेगा। यदि ये वाली आईसी कटी होगी तो आपको पता ही है कि आवाज़ फटी फटी हो जाएगी, और ये आईसी ओ सॉरी ये लाइन कटी होगी तो इसकी वजह से आवाज़ बिल्कुल नहीं आएगी। उसके बाद में यहाँ पर जो C two, C three, C four ये नंबर की जो पिन है ये ग्राउंड होंगी, ठीक है। ये पिन ग्राउंड है, डायरेक्ट ग्राउंड है। और उसके बाद में यहाँ पर वी आउट नेगेटिव और वी आउट पॉजिटिव, तो यहाँ से जो है जो वॉइस होगी वो आउटपुट हो रही है, एक प्लस आउटपुट हो रहा है, एक माइनस आउटपुट हो रहा है, ठीक है। <clears throat> और यहाँ पर पी वी डी डी जो यहाँ पर एक कैपेसिटर के साथ में लगा हुआ है, ये भी ग्राउंड के साथ में होता है। यदि ये कैपेसिटर आप निकाल देंगे तो भी ये आईसी जो है शट डाउन मोड में आ जाएगी, मतलब ये लोड नहीं ले पाएगी। इस तरह से जैसे आप कोई गाना चलाएंगे या कुछ भी है तो आपको लगेगा कि जैसे आईसी को वोल्टेज की रिक्वायर पूरी नहीं हो रही है या वोल्टेज इसे मिल नहीं रहे हैं, तो आईसी अच्छे से वर्क नहीं करेगी इस कैपेसिटर की वजह से। तो ये कैपेसिटर भी लगाना ज़रूरी होता है, ठीक है। तो ये कैपेसिटर लगाना ज़रूरी होता है। और उसके बाद में यहाँ पर एक जो लाइन आउटपुट हो रही है वी ओ पी, जो पिन नंबर है उसका बी फोर और डी फोर, ये वाली पिन है। <clears throat> तो यहाँ से एक माइनस आउटपुट होगा, इस पर जो है प्लस आउटपुट होगा वोल्टेज, इस पर माइनस, और यहीं से स्पीकर कनेक्ट होगा। तो जो वॉइस बनेगी वो स्पीकर में बनेगी। और यहाँ पर दो कैपेसिटर लगे होंगे जो इसमें से नॉइज, जो भी नॉइज आएगी उसको फ़िल्टर कर देंगे। तो यहाँ पर ये फ़िल्टर के लिए कैपेसिटर लगा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर जो कैपेसिटर लगा है वो कितना लगा हुआ है, यहाँ पर लगा है पीएफ में, जो कैपेसिटर मापने का नंबर होता है या मीटर जैसे होता है, उसी तरह से इसमें जो कैपेसिटर नापने का मेथड है वो है पीएफ, मतलब पिको फेराड। और यहाँ पर सेम दोनों लगे हुए हैं कैपेसिटर, ठीक है। तो यहाँ दोनों कैपेसिटर लगे हुए हैं सेम नंबर के। और ये यहाँ पर सेम नंबर का कैपेसिटर लगा हुआ है, तो ये कैपेसिटर ना भी लगा रहेगा तब भी चल जाएगा, पर लगाना ज़रूरी होता है क्योंकि इससे जो नॉइज होती है वो नॉइज नहीं आएगी। और ये कैपेसिटर यहाँ पर सिग्नल वाली लाइन में लगे हैं आपस में, ये ग्राउंड के साथ नहीं लगा हुआ है। तो आपको पता चल गया होगा कि कई जगह पर जो है कैपेसिटर का यूज ग्राउंड के साथ नहीं किया जाता है <clears throat> या कोई भी कैपेसिटर, ये कैपेसिटर निकाल दिया है, ये भी निकाल दिया है, तो आप सोचें कि यहाँ पर इस तरफ भी रीडिंग आ रही है, इस तरफ भी रीडिंग आ रही है, तो मैं यहाँ पर रजिस्टेंस लगा दूँ या इसे शॉर्ट कर दूँ, तो ये गलत है, ठीक है। यहाँ पर कैपेसिटर ही लगेगा और रीडिंग दोनों साइड आ रही है फिर भी कैपेसिटर ही लगेगा, क्योंकि ये कैपेसिटर के लिए ही ये जगह बनी है। यहाँ पर रजिस्टेंस या इसको शॉर्ट करना गलत होगा। और जो ये दूसरा है ये तो कोई निकाल देगा तो आप देख सकते हैं कि ये ग्राउंड के साथ बीप कर रहा है, तो यहाँ कैपेसिटर हो सकता है, तो यहाँ कैपेसिटर होगा ही। पर जो सर्किट है, सर्किट में आप देख सकते हैं, सर्किट में देखकर ही लगाएं कि यहाँ पर रजिस्टेंस है या कैपेसिटर है, तो वो ज़्यादा बेहतर रहेगा, अंदाज़ा ना लगाएं। या फिर आपको इस आईसी के बारे में पता चल गया है, सभी पिन के बारे में कि कौन सी पिन पर कौन सा कैपेसिटर लगा है या रेजिस्टेंस लगी है, कौन सी पिन पे सिग्नल आ रहा है, तो किसी और सेट में ये आईसी यूज की गई है तो आप वहाँ पर भी सेम ये सर्किट देखकर वहाँ पर लगा सकते हैं, जो कनेक्शन निकला है या जो जो भी है। और यहाँ पर ये जो दो कॉइल लगी हुई हैं ये जीरो ओम की हैं, ठीक है, जीरो ओम की कॉइल लगी हुई हैं। तो यहाँ पर ये कॉइल जो होती हैं ये फ्लाई बैक कॉइल होती हैं, ये एक फ्यूज की जैसे होती हैं कॉइल, ठीक है, रेजिस्टेंस जैसा, पर ये थोड़ा ऊंची उठी होती हैं। और जो boost coil होती हैं वो दूसरी तरह होती हैं, तो उसको हम जब पीसीबी दिखाएंगे आपको तो उस टाइम बता देंगे कि ये वाली कॉइल कौन सी है और ये वाली कॉइल कौन सी है, ठीक है। तो दोस्तों आशा करते हैं कि आपको ऑडियो सेक्शन की जो सभी पिन हैं के तीन सौ अट्ठारह का आपको पता चल गया है।
तो अगर वीडियो मेरी अच्छी लगी है और आपको नॉलेज मिली है इस वीडियो से तो इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें। यदि आपको कहीं पर डाउट है या कुछ आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। थैंक यू दोस्तों।